आप सबी लोगों का स्वागत करता हूँ दोस्तो आज का वीडियो बहुत ही मस्त होने वाला है बहुत ही स्पेशल होने वाला है क्योंकि आज हम बात करेंगे टाटा मोटर्स की प्रीमियम हैज़बैक कार टाटा अल्ट्रोस के बारे में टाटा मोटर्स ने अल्ट्रोस को 2019 जिनिवा मोटर शो में पेश किया इस कार के बारे में आज हम बात करेंगे इसके इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करेंगे इसके इंटरियर और इक्स्टेरियर में कौन-कौन से फीचर आपको मिलेंगे उसके बारे में आज हम बा टाटा मोटर्स ने लंबे समय से सुर्खियों में बनी अपनी प्रीमियम हैच बैक कार टाटा अल्टरोस से मंगलवार को परदा उठा दिया। कमपनी ने इसे 2019 जिनिवा मोटर शो में पेश किया है। इसके साथ ही कमपनी ने टाटा अल्टरोस का इलेक्ट्रिक वर्जन भी पेश किया। हलाकि टाटा अल्टरोस का जो इलेक्ट्रिक वेरियंट है वो बाद में बाजार में आ जाएगा। इंटेनियर फीचर्स की बात करें तो इस कार की अंदर आपको 7 इंच का टच स्क्रीन इंफोर्टमेंट सिस्टेम मिलेगा Android Auto, Apple CarPlay, Support भी मिलेगा Keyless Entry, Start or Stop Push Button, Automatic Hit Lamp, Rear में Parking Camera जैसे फीचर्स इस कार के अंदर आपको मिलेगे Safety Features की बात करें तो इस कार के अंदर आपको ABS, EBD, Child Mount Seat और Front में डिस ब्रेक मिलेगा Rear में आपको Drum Brake भी मिलेगा Tata Ultros के Extender Features की बात करें तो आपको बदा दू कि Ultros Tata Motors की दूसरे AC कार है जो Company की Compact Design 2.0 Language पर काम करती है इससे पेले केवल Harrier SUV ही Tata Motors की AC कार थी जो इस Language को सपोर्ट करती थी Tata Ultros की styling की बात करें तो इसके Front में Tata की Humility Line ग्रिल और Bumper की उपर लंब Head Lamps दिये गए है जो जो लूख है उसको और भी शांदर बनाते है इसके अलावा इसकी साइड में Strong Character Lines और पीछे के दर्वाजे पर Pillar Mounted Door Handle दिये गए है Stylist Diamond Cut Alloy Wheels के साथ बहुत खुबसूरत Front Grill इस कार में लगाए गए है कार के एक्स्टेरियर में Dual Tone Paint Scheme का इस्तिमाल किया गया है कार के रियर में Full LED Light भी दी है बात करते हैं इंजिन स्पेसिफिकेशन के बारे में टाटा अल्ट्रोज 1.2 लीटर पेट्रोल और 1.5 लीटर डीजल इंजिन के ऑप्शन के साथ अवेलेबल है पेट्रोल इंजिन आपको 110 PS की पावर और 170 Nm का टॉर्क जेनरेट करने वाला इसके अंदर इंजिन लगा हुआ है वही डीजल इंजिन की बात करें तो डीजल इंजिन 110 PS की पावर और 260 Nm का टॉर्क जेनरेट करता है और इसके अंदर आपको 6-speed manual और automatic transmission का ओप्शन भी मिलेगा अल्ट्रोस नाम अलबर्ट्रोस पक्षी से लिया गया है बात करते हैं माइलेज के बारे में ताटा अल्ट्रोस का पेट्रोल वेरियंड आपको 18-20 km प्रति लीटर का माइलेज देगा वही इसका डीजल मॉडल अपको 25 km प्रति लीटर का माइलेज देगा बात करते हैं कीमत की ताटा अल्ट्रोस की कीमत 5.5 लाक और 8.5 लाक रुपीज के बीच होगी इसका मुकावला सीधे हुंडा की i20, वोक्सवोगन की पोलो, मार्ती सुजुकी की बलेनो और हुंडा की जैस से इसका कड़ा मुकाबला होगा अगर हम टाटा की अल्ट्रोस को मार्ती सुजुकी की बलेनो और i20 से कमपेर करें तो टाटा अल्ट्रोस दिजाइंग के मामले में और फीचर्स के मामले में बहुत आगी निकल जाती है जो की 1260 बलोनिक अंदर आपको फीचर्स नहीं मिलेंगे वही फीचर्स आपको टाता की अल्ट्रोस के अंदर दिये गए है दोस्तो कमेंड बॉक्स में मुझे बताना कि आपको कौन सी कार सबस्तादा पसंद ही 10 लाग के अंदर मार्ति सुजुग की बलानो, हुंडा की i20, हुंडा की जैज या फिर वक्सोगन की पोलो कमेंड बॉक्स में मुझे ये भी बताने कि आपको टाता की अल्ट्रोस कार कैसी लगी आज के वीडियो में बस इतना ही इस वीडियो को एक लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को फटक से आउन कीजेगा तो थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग दे वीडियो